hey guys what's up welcome back to the channel happy diwali to you all and to your family also so काफी time से मैं सोच रहा था कि मेर को एक mouse लेना है क्योंकि जैसा कि आप रोग पता है वैवराइंट के अंदर flick shots जो होते हैं वो बहुत जादा मुश्किल होते हैं और मैं जो mouse यूज कर रहा हूं वो है को को स्पोर्ट्स का और इसमें मेरे को दिक्कत ही आ रही है कि जब भी मैं flick shots मार रहा हूं तो यह spin out हो रहा है तो as always mouse को अप्ग्रेड करने का time आ चुका है तो काफी research के बाद मैंने चूज किया है costume का कि खिल लोगा 333-51-C so यह mouse 2600 का है ठीक है wired और wireless दोनों है left और right आम वाले persons दोनों चला सकते हैं कोई left hand हो या right hand हो दोनों चला सकते हैं तो आओ इसकी specifications बाता हूं और let's get into the video so guys this mouse comes with 10 buttons honeycomb design that can be replaceable with a normal one बहुत ही lightweight mouse है 89 grams का है जो कि gaming करते time बहुत ही light feel होगा ठीक है आपको लंबे sessions के लिए दिक्कत नहीं आईगी ठीक है USB extension के साथ आती है अगर आपको connectivity की दिक्कत आ रही है तो आप इसको extension के मदद से अच्छी connectivity यूज़ कर सकते हो इसके अंदर sensor यूज़ करा गया है Pixar का 3335 जो की gaming के flick shots में आपको बहुत अच्छी performance देगा 400 mAh की battery है जो की आपको charging के साथ मिलती है बहुत ही मज़ा आएगा आपको खेलने में बार बार charging की दिक्कत नहीं आएगी और अगर आपको charging के साथ नहीं केलना तो यह wireless और wired दोनों में चलता है ठीक है तो guys आओ बात करते हैं box के contents के बारे में कि हमें box के अंदर क्या क्या मिलता है तो आओ let's see क्या मिलता है सबसे पहले हमें मिलता है यह manual जो कि कोई नहीं पढ़ता है फिर हमें मिलता है mouse जिसके बारे में बाद में बात करेंगे पहले देख लेते हैं और क्या क्या चीज़े मिलती है इसके अंदर तो इसके अंदर हमें मिलता है एक replaceable back जो कि हम honeycomb design अगर हमें नहीं पसंद आ रहा तो हम ये normal back लगा सकते हैं और ये magnetic है दोनों के दोनों magnet से भरा हुआ है बिल्कुल पूरा mouse magnetic magnet है ये हमें मिल जाते हैं कुछ side buttons चार side buttons मिल जाते हैं left और right दोनों के लिए अगर आपको use नहीं करना वो sensitive है जो हमारे mouse के अंदर हमें मिलते हो थोड़े sensitive है अगर आपको नहीं पसंद तो ये आप normal वाले लगा सकते हो और ये हमें back जो है वो plain back मिलती है जिसके अंदर हमें लोगों मिल जाता है PC थोड़ा table के नीचे रखाऊ है दूर रखाऊ है तो हम इसके मज़द से हमारी connectivity को बढ़ा सकते हैं तो आओ अब बात करते हैं हमारे mouse के बारे में कि हमारा mouse दिखता कैसा है और कैसा है तो ये हमारा mouse जो की काफी sexy लग रहा है खानी कॉम design के साथ काफी अच्छा लगता है और चाहो तो आप इसके साथ normal use कर सकते हो जो हमें ने दिखाया अभी हमारे को इसी के अंदर ना कौन चाहिए थोड़े से ना हां तो ये magnetic है लग जाता है इसी के अंदर हमें इसका connector मिल जाता है जो की हम अराम से लगा सकते है इसके अंदर ही मिलता है आगे हमें मिल जाता है type c charging cable जो की 400 mh की battery के साथ आता है इसके अंदर battery inbuilt है आप इसको wired और wireless दोनों use कर सकते हो और mouse काफी अच्छा है left और right में बहुत अच्छे buttons दिये हुए काफी sensitive buttons है तो जो buttons replaceable है वो आप change कर सकते हो अराम से कोई दिक्कत नहीं है तो आओ और पीछे यह बात तो मैं भूली गया था यह आप on off का button है अगर आपको light चाहिए या नहीं चाहिए mid में कर दोगे तो wave वाला motion आ जाएगा इसके साथ हमें software का support मिलता है जो कि आप इसका wave software के अंदर control कर सकते हो यह हमारी lights change या वो कर सकते हैं आफ कर सकते हैं और यह मिलता है हमें सिरफ हमारा कॉस्मिक बाइट का और स्क्रोल बटन में जो light चलिए according to dpi आप चेंज कर सकते हो कौन सी dpi पे कौन सा light चलेगी जो कि मैंने 800 dpi पे green light कर रखी है 400 dpi पे red कर रखी है को भी according to your senses ठीक है तो आओ gameplay पे चलते हैं और test करते हैं कि mouse actual flick shots में कैसा है flick shots संभाल भी पा रहा है और नहीं तो आओ तो guys अभी अपन लोग आ चुके अपनी screen पर and gameplay पर जाने से पहले हम लोग check कर लेते हैं मैं आप लोगों को एक दो चीजे बताना भूल गया था जो कि है इसका software support this mouse comes with their own software support जो कि आप Cosmic Byte की website पर जाकर ले सकते हो बाकी मैं Cosmic Byte की website का link description में डाल दूँगा tension मत लो और इसको purchase करना होगा तो उसका भी link मैं आपको description में दे दूँगा उसकी भी tension मत लेना ठीक है और बाकी इसके software की बात कर लेते हैं तो आओ software देख लेते हैं कि क्या क्या है हमारे को 3 मिल जाती है profile जो कि सारे के सारे हम यहा पर change हो सकती है आराम से left button right button सब कुछ आप change कर सकते हो उसके आलावा यहां पर हमें मिल जाता है DPI का button मैंने यहापर DPI सब कुछ default रखा हो तो इसमें क्या है आपको 400 से लेके 16,000 तक की DPI मिल जाती है जो की मेरे हिसाब से самые 16,000 कोई use करता ही नहीं होगा askawh 1600 के अपर कोई use करता ही नहीं है बस हाँ यह mouse support करता है 16,000 तो जिसको use करना है वो use कर सकते हैं ऐसी कोई बात नहीं है यहाँ से आप आपने इसके change कर सकते हो lightning वाले उसमें जाईए और अपने यहाँ पर lightning चेंज कर सकते हो जो कि मैंने आप लोगों को बताया था इसके इस वाले बटन पर जाकर आप चेंज कर सकते हो अगर आप इसको mid में कर दोगे तो आप यहाँ से जो भी चीज़े चेक करोगे वो आप चेंज कर सकते हो easily ओके parameter, mouse sensitivity, double click speed, scrolling speed, macro, simple button दबाने के बाद आप कैसे क्या क्लिक कर सकते हो क्या नहीं कर सकते तो वैसी चीज़े होगी ठीक है अब बात आ जाती है हमारे gameplay के उपर कि हमारे gameplay में क्या फरक पढ़ रहा है क्या यह spin-out कर रहा है या नहीं तो आओ, check करते हैं, हमारी game की screen पर जाते हैं और check करते हैं, let's go तो guys, आ चुके हैं अपनी game की screen पर, तो जैसा कि आप लोग देख सकते हो, mouse को मैंने connect कर लिया है, मेरा mouse इस वक्त 800 dpi पर है second पर है, मैंने उसको green पर set कर रहा है कि हाँ, जब भी मेरा 800 dpi पर होगा तो वो green दिखाएगा, तो इससे मेरे को यह पता लग जाता है कि हाँ, मेरा 800 dpi पर है तो बहुत अच्छा feature है, यह costume guide का, ठीक है, और जैसा कि आप लोग देख सकते हो, कोई beef लिक नहीं है, कोई beef लि नहीं दिख रहा, मेरा पिछला mouse यहां आ जाता था, जैसी मैं इसको पेज़ी से spin out कर देता था, तो यहां आ जाता था नीचे, बट इस mouse में ऐसी कोई भी दिक्कत नहीं है, मेरे को बहुत ही प्यारा और premium फील आ रहा है, इस mouse को पगड़ने के बाद ही ना यार वो एक premium ना स्पील हो जाती है, ठीक है, तो आओ if अ है करते हैं कि हाँ या एक्टर वी Nedra मीडियमाट्स करो देखते है, लेट मीडियमाट्स में जाई में बाकर दिताथा हैtoo, इस जाइधा है रिजेक्ति हैं तो आपी मैं और मिडियमाट्स में भी मॉलीत सपील है है तो बहुत प्यार वह बात करते हैं इसके कॉंक्लूजिन की तो कॉंक्लूजिन में यही बात निकलती है कि आप लोगों का बजट अगर 3000 के अंदर है 3000 तक का है और आप उसके ओपर नहीं जा पा रहे हो तो यह माउस आप बिल्कुल कंसिडर कर सकते हो ठीक है बात करूंगा लॉजिटेक वाले की लॉजिटेक जीफ जीफ फोर ओटू की वो शायद मेरे इसाब से इसी के प्राइस रे अपको कोई दिक्कत नहीं आएगी इसके वायरलेस के अंदर आप इसको वायर भी उसकर सकते हो मैंने आपको बता दिया इसकी जो वायर मिलती है सिंपली कनेट करिए अपने पीसी पे करिए और सिंपली प्लग एंड प्ले तो अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज गाइज लाइक, शेर एंड सब्सक्राइब और अगर आप लोगों को मन कर रहा है करीदने का तो जाओ डिस्क्रिप्शन में लिंक है और जाके मासे खरीदो मैं मिलता हूँ आप लोगों से ऐसी ही किसी और नेक्स्ट वीडियो में, सब तक के लिए विवान सेंग, as always, peace out, bye bye